Hello दोस्तों, लर्नो मंत्रा पे आपका स्वागत है। तो आज हम देखेंगे कि हम आए लेकर के आपको विरात्रा माता मंदिर वाकल धाम महातीर्थ। तो इनकी बहुत ही ख्याति है और आ, इसके बारे में आप बहुत अच्छे तरह से जानते होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आने और जाने की जो व्यवस्था है बहुत ही सिंपल है। चौहटन से ये चार किलोमीटर के आसपास पड़ता है और ये इनका प्रवेश द्वार है। और यहाँ पे चारों तरफ आप देखेंगे तो पहाड़ों से घिरा हुआ है। इधर चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ है। आ, इधर दिखाएं इनको पहाड़, तो पहाड़ों का गजब ही माहौल है यहाँ पे। तो चारों तरफ पहाड़, अरावली पर्वत की जो श्रृंखला है पूरी तरीके से यहाँ पे विशाल रूप में नजर आती है। और इसके बारे में और अधिक हम जानकारी देखेंगे, आगे वीडियो देखेंगे और आगे चलते हैं और उसके बारे में और विस्तार से देखेंगे। तो यदि हमारा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस कर लें ताकि इसी तरीके से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिल सके। धन्यवाद।
अब आप आसपास के लोकेशन को देख सकते हैं कि जब हम वाकल माता की तरफ बढ़े तो प्रकृति की असीम कृपा बरसाने के लिए प्रकृति स्वयं आ जाती है और इन पहाड़ों और पेड़ों के द्वारा आपका पूरी तरीके से स्वागत किया जाता है। आप वीडियो में आगे बढ़ें तो हम आपको वाकल माता की पूरी कहानी समझाते हैं। वैसे तो वाकल माता का जो मंदिर है बाड़मेर से लगभग अड़तालीस किलोमीटर और चौहटन तहसील से लगभग दस किलोमीटर के उत्तर में स्थित है, जो लगभग चार चार सौ वर्षों से अधिक पुराना है। विरात्रा माता भोपों की कुलदेवी मानी जाती है। यह मंदिर पर्वत की तलहटी में है, जो एक और पर्वत श्रेणी से है, दूसरी ओर बालू का राशि के पर्वताकार टीले से घिरा हुआ है। इन दोनों के बीच में वाकल माता का मंदिर स्थित है। सुदूर पश्चिम में बलूचिस्तान के पास बेला क्षेत्र में मकरान पर्वतमाला की एक गुफा हिंगुलाज के नाम से सुविख्यात है। भारत में हिंगुलाज माता की सर्वाधिक मान्यता रही है। इसी आदि शक्ति पीठ से विरात्रा माता का जुड़ाव रहा है। आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर दृश्य है माता के रास्ते का। और वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप उसका पूरा मजा ले सकें। वीडियो को इसको स्किप बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि स्किप करेंगे तो वीडियो का वो आनंद नहीं आएगा जो यात्रा का होता है। हमने यात्रा में बहुत सारा समय लगाया, पर हम आपको केवल आठ मिनट के अंदर विरात्रा माता के दर्शन करवाएंगे और उसके आसपास का जो महत्वपूर्ण और सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अच्छा दृश्य है वो हमने कैमरे के अंदर शूट किया है और आपको दिखाने की कोशिश की है।
आगे हम आपको बताते हैं कि वीर विक्रमादित्य के साथ आई थी वाकल माता। ऐसी मान्यता है कि वीर विक्रमादित्य बलूचिस्तान के अभियान में गया था। तब उसने हिंगलाज माता से प्रार्थना करते हुए कहा, यदि वह विजयी रहा तो आराधना करने के लिए उसे माता अपने साथ ले जाएगा। हिंगुलाज माता की कृपा से उसके दोस्तों विजय हुई। तब उसने हिंगुलाज माता को साथ ले चलने के लिए अनुरोध किया। माता ने उसकी प्रार्थना स्वीकार करते हुए कहा कि मैं तुम्हारे पीछे पीछे चलती हूँ, तुम मुड़कर मत देखना। अगर तुमने पीछे देखा तो मैं वहीं लोप हो जाऊंगी, अर्थात गायब हो जाऊंगी। विक्रमादित्य ने अपनी सेना के साथ उज्जैन के लिए प्रस्थान किया। वह गोरना में रुका। अनंतर पर्वतमाला जब जहां अब देवी का मंदिर है के निकट पहुंचते पहुंचते अंधेरा होने के कारण वह भ्रमित हो गया और उसके चारों ओर अपनी दृष्टि दौड़ाई। इस पर देवी हिंगलाज माता वहीं लोप हो गई। अब दोस्तों, मेन प्रश्न ये उठता है कि माता का क्यों नाम पड़ा वाकल माता या विरात्रा माता। रात्रि को वीर विक्रमादित्य वहां रुका, इसलिए उसका नाम विरात्रा पड़ा। दोस्तों, कालांतर में इस पहाड़ की चोटी पर देवी का मंदिर बनाया गया है। भक्तजनों को इस पहाड़ पर चढ़ने में कठिनाई होती थी। भक्तों द्वारा प्रार्थना करने पर विरात्रा माता की मूर्ति, जो विशाल पत्थर के साथ जुड़ी हुई थी, लुढ़क कर नीचे आ गई। वहीं नया एक मंदिर बनाया गया। देवी की गर्दन टेढ़ी हो गिरने के कारण ही दोस्तों इनका नाम वाकल विरात्रा माता पड़ गया। तो अब हम मंदिर में प्रवेश करने वाले हैं। तो अब हम आपको मंदिर के आसपास का दृश्य दिखाने की कोशिश करेंगे। तो मंदिर बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्रकृति से लीन नजर आता है। चारों तरफ हरे भरे पहाड़, घाटियाँ और घाटियों के बीच में से ये रास्ता। हमने यहाँ पर आकर के प्रसाद लिया। आप यहाँ बाहर प्रसाद ले सकते हैं। और अब हम ऊपर सीढ़ियों से चढ़ने का प्रयास करते हैं। तो ऊपर बहुत ही सुंदर दृश्य नज़र आएगा। तो बहुत ही सुंदर मंदिर और माता का आशीर्वाद पूरा प्राप्त होगा यदि आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। और यदि आपकी मनोकामना पूरी हो तो आप वाकल माता के दर्शन करने आ सकते हैं। दोस्तों, इस मंदिर में वर्ष में तीन बार चैत्र भाव भादवा मास मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को मेले लगते हैं। ये मेले तीन दिन का चलता है। भारत के विभिन्न क्षेत्रों के अलावा नेपाल से भी श्रद्धालु दर्शन करने के लिए यहाँ पर आते हैं।
आपको पता होना चाहिए कि इस देवी के प्रति असीम श्रद्धा जैसलमेर राजघराने की भी रही है। सत्रह सौ बावन में महारावल अमर सिंह ने इस मंदिर में वीर घंटा चढ़ाई थी, जो अब भी यहाँ विद्यमान है। मंदिर के स्थान पर अन्य कुंड, पूजनीय स्थान और विश्राम गृह भी बने हुए हैं। यह कुंड हम अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे। और पूजनीय स्थल भी है, विश्राम गृह भी है, वो भी आसपास सभी चीज़ें बनी हुई है। तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हमने वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट करने की कोशिश की है। तो दोस्तों, यदि ये आपका घंटा नज़र आ रहा है आपको, तो यदि हमारा आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
हेलो दोस्तों, लर्नो मंत्रा में आपका स्वागत है। तो आज हम वांकल माता मंदिर के यहाँ पे आए हैं और देख सकते हैं वांकल माता मंदिर जो है बहुत ही सुंदर प्रतीत होता है। तो आप देखिए यहाँ पे मंदिर का एकदम दृश्य है, वांकल माता मंदिर बहुत ही सुंदर सा मंदिर है। और आगे अभी हम आपको दर्शन करते हैं माता जी के मंदिर के। तो देखिए किस तरीके से आगे सिस्टम चलता है।
नीचे खाना कितनी बजे चालू हो? है जी? नीचे जीवन कितनी बजे चालू हो? नीचे जीवन कितनी बजे चालू हो?
क्यों?